बाजीराव मस्तानी के बाद प्रियंका ने कोई भी बॉलीवुड फिल्म नहीं की। वो पूरा ध्यान इन दिनों अमेरिकन फिल्म और टीवी पर दे रही है, लेकिन अब प्रियंका एक बार फिर बॉलीवुड फिल्मों में दिलचस्पी लेती नजर रही हैं। रिपोर्ट्स की माने तो उनके पास कई बॉलीवुड प्रोजेक्ट्स हैं। प्रियंका 14 साल पहले आई अपनी फिल्म ऐतराज़ के सिक्वल ऐतराज 2 में भी नजर आ सकती हैं। बॉलीवुड के शोमैन सुभाष घई ने प्रियंका को फिल्म ऐतराज़ के सिक्वल के लिए अप्रोच किया है। मुंबई मिरर के एक सोर्स का कहना है, ये एक नए नाम के साथ नई कहानी है। सुभाष घई प्रियंका चोपड़ा से बात कर चुके हैं और दोनों फिल्म को लेकर डिस्कस भी कर चुके हैं। उन्हें फिल्म के सिक्वल का आइडिया बहुत अच्छा लगा। इस फिल्म के जरिए प्रियंका ने अपनी परफॉर्मेंस के लिए खूब वाहवाही बटोरी थी। फिल्म में वो नेगेटिव रोल में नजर आई थी और इसीलिए वो इसके दूसरे हिस्से के लिए खूब उत्साहित हैं। प्रियंका सुभाष घई के साथ काम करने के इच्छुक हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि वो अपने डेट्स को एडजस्ट करेंगी। फिल्म को लेकर फाइनल मीटिंग तब होगी जब प्रियंका अपने टीवी शो क्वांटिको तीन की शूटिंग खत्म कर न्यूयॉर्क से भारत वापस लौटेंगी। अखबार की खबर के अनुसार इस फिल्म की स्क्रिप्ट सुभाष घई के पास पिछले दो साल से पड़ी हुई थी, लेकिन इसके फाइनल ड्राफ्ट को हाल ही में फिक्स किया गया। सब कुछ ठीक रहा तो फिल्म की शूटिंग साल के अंत में शुरू की जाएगी।